स्वागत है आपका Free GK Quiz channel पे। मेरा नाम है किरण भाबर। हम पढ़ रहे हैं भारत का संविधान। भारत के संविधान में जो भाग पांचवा है उसमें आज हम पढ़ने वाले हैं राष्ट्रपति के बारे में। राष्ट्रपति के बारे में प्रावधान दिया हुआ है अनुच्छेद 52 से लेकर 62 में। काफ़ी सरल भाषा में मैं आप लोगों को समझाने वाली हूँ। ये सारे अनुच्छेद आपको देखते ही देखते आराम से याद हो जाएंगे। चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, रिक्वेस्ट है सारे बच्चों से जो वीडियो देख रहे हैं, और जो ये बेल है ना उसके बाद मिलेगी आपको सब्सक्राइब करने के बाद, उस पर ऑल प्रेस कर दें ताकि जब भी मैं अपलोड करूँ वीडियो तो आपके पास नोटिफिकेशन पहुँच जाए। देखिए ये चार्ट है, उससे आप पूरा समझ जाएंगे कि जो संविधान का भाग है उसमें क्या-क्या लिखा हुआ है। ठीक है, देखिए हिंदी में से हम क्या कहते हैं, संघ कहते हैं, इंग्लिश में क्या कहेंगे, यूनियन। ठीक है, तो मैंने आपको ट्रिक से कैसे याद करवाया था कि भाग पाँच में आता है, अल्फ़ाबेट गिनिए, यूनियन में कितने आते हैं, पाँच। ठीक है, U N I O N, पाँच अल्फ़ाबेट यहाँ पर आ रहे हैं। तो किस भाग में आता है बच्चों, ये पांचवें भाग में आता है। इस तरह से हम याद कर लेंगे ट्रिक से। अब देखिए यहाँ पर पांच अध्याय है, ध्यान रहे संविधान के भाग पाँच में भी पांच अध्याय है और उन पांचों अध्याय में अलग-अलग टॉपिक है। ठीक है, यहाँ पर आज सिर्फ हम अध्याय पहले वाले में सिर्फ राष्ट्रपति जी को पढ़ रहे हैं, उपराष्ट्रपति, मंत्रिपरिषद, भारत के महान्यायवादी, ये सारी चीज़ें बच्चों आगे पढ़ेंगे हम। आज सिर्फ क्या पढ़ेंगे, राष्ट्रपति जी के बारे में, अनुच्छेद 52 से लेकर 62 में। ठीक है, अध्याय पहले में आता है ये, ध्यान रहे कार्यपालिका कहेंगे इसको। ठीक है, अध्याय जो पहला वाला है ना उसका नाम है कार्यपालिका। कार्यपालिका बनती है राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति, मंत्रिपरिषद और महान्यायवादी से मिलकर। ठीक है, ये चीज़ आपको समझ में आ गई बच्चों। इसका Free Pdf भी अवेलेबल है ना, डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा, वहाँ से आप डाउनलोड करके भी पढ़ सकते हैं। हम देखिए भाग पाँच जिसका नाम है संघ, इंग्लिश में यूनियन, यूनियन में आते हैं पांच अल्फ़ाबेट, इसलिए से हम कहेंगे कि ये भाग पाँच में आता है, याद हो जाएगा। अध्याय पहला नाम है इसका कार्यपालिका, उसमें सिर्फ और सिर्फ राष्ट्रपति जी के बारे में हम पढ़ रहे हैं। ध्यान रहे प्यारे बच्चों, यहाँ आज हम सिर्फ अनुच्छेद को पढ़ेंगे। मैं कल एक अलग से वीडियो बनाऊंगी जिसमें हम राष्ट्रपति जी के बारे में बहुत सारी चीज़ें डिस्कस करेंगे, जैसे कि राष्ट्रपति जी के अधिकार क्या है, कर्तव्य क्या है, ठीक है, किन किन को नियुक्त कर सकते हैं, विधायी शक्तियां जो उनके पास होते हैं, अध्यादेश जारी कर सकते हैं वो, है ना, वो, अ, सैनिक शक्ति, ये जो सारी चीज़ें हैं आपातकालीन वो कब कब लगाते हैं बच्चों, इसके लिए एक अलग से टॉपिक बनेगा। वो अधिकार और कर्तव्य होते हैं ना, वेतन भत्ते, जो चीज़ें पढ़ेंगे हम, भारत के कितने राष्ट्रपति रह चुके हैं अभी तक, किन के कार्यकाल में क्या क्या हुआ था, किनकी समय से पहले ही मृत्यु हो गई थी, तो ये सारी चीज़ें हम अलग से पढ़ेंगे। आज क्या पढ़ रहे हैं हम, सिर्फ अनुच्छेद 52 से लेकर 62 में क्या प्रावधान दिया हुआ है संविधान में, सिर्फ ये पढ़ेंगे। ठीक है, तो देखिए पहला अनुच्छेद क्या कहता है, भारत का राष्ट्रपति। प्यारे बच्चों अभी सिर्फ हम इनको रीड कर रहे हैं, डिटेल में हम आगे पढ़ेंगे, ठीक है, ता, ताकि आपको एक चार्ट मिल जाए कि अनुच्छेद 52 से लेकर 62 में एक एक लाइन में क्या क्या लिखा हुआ है। ठीक है, डिटेल में अभी मैं आगे समझाऊंगी।
अनुच्छेद 52 कहता है कि भारत का राष्ट्रपति होगा। 53 कहता है संघ की जो कार्य कार्यपालिका शक्ति है उसके बारे में बात करता है। अनुच्छेद 54 में राष्ट्रपति जी का निर्वाचन किस तरह से होगा, कौन कौन कर सकता है, ठीक है। अनुच्छेद 55 में राष्ट्रपति जी के निर्वाचन की रीति है, कुछ प्रोसेस होती है उसके द्वारा ही राष्ट्रपति जी चुने जाते हैं। अनुच्छेद 56 में राष्ट्रपति की पदावधि मतलब कितने समय के लिए वो रहेंगे। अनुच्छेद 57 क्या कहता है, पुनर् वचन के लिए पा, पात्रता, मतलब कि री इलेक्शन के लिए ना, मतलब वापस वो खड़े हो सकते हैं क्या राष्ट्रपति जी के लिए पद के लिए, वो चीज़ ये कहता है अनुच्छेद 56 7। 58 में राष्ट्रपति निर्वाचित होने के लिए अर्हताएं, है ना, इसका मतलब कि क्या योग्यता, क्वालिफिकेशन क्या क्या होना चाहिए ये। अनुच्छेद 59 में राष्ट्रपति जी के पद के लिए क्या क्या शर्तें हैं। अनुच्छेद 60 में राष्ट्रपति जी को शपथ कौन दिलवाएगा। अनुच्छेद 61 में इनके ऊपर महाभियोग लग सकता है तो उसकी प्रक्रिया क्या होती है वो। और 62 में अगर राष्ट्रपति जी का पद खाली हो चुका है तो उसको कितने समय में भरना है ये पढ़ेंगे, ठीक है प्यारे बच्चों। ये आपको चार्ट मिल गया है आराम से पढ़ने के लिए। अब डिटेल में समझें। भारत का राष्ट्रपति, ठीक है, the president of India. संविधान कहता है कि भारत का एक राष्ट्रपति होगा, ठीक है, और संविधान के अनुसार जो ये पद है वो सर्वाधिक सम्मान वाला, गरिमा और प्रतिष्ठा का सम्मान होगा, है ना। राष्ट्रपति जो जी हैं <clears throat> वो देश के संवैधानिक प्रधान होते हैं और प्रथम नागरिक भी कहलाता है, ठीक है, संवैधानिक प्रधान होते हैं और प्रथम नागरिक कहलाते हैं। अब देखिए संघ की कार्यपालिका शक्ति, कार्यपालिका मैंने आपको बता दी, मंत्रिपरिषद, राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति, महान्यायवादी, इन सबसे मिलकर बनती है, ठीक है। तो कार्यपालिका की जो शक्ति है, जो पावर है, वो राष्ट्रपति जी में निहित होगी, मतलब किसके पास है, राष्ट्रपति जी के पास ये पावर है, लेकिन इसका प्रयोग सिर्फ वो संविधान के अनुसार करेंगे, है ना, या फिर जो मंत्री परिषद है ना उनकी सलाह पर ही इस शक्ति का प्रयोग वो करेंगे, ठीक है। अब देखिए अनुच्छेद 54 क्या कहता है, राष्ट्रपति का निर्वाचन कौन करेगा, राष्ट्रपति का निर्वाचन कौन चुनते हैं राष्ट्रपति जी को। ऐसा अनुच्छेद 54 में लिखा हुआ है कि संसद के जो दो सदन है बच्चों, एक है राज्यसभा, दूसरा है लोकसभा। ये इनके में जो सदस्य बैठे हैं निर्वाचित, देखिए दो तरह के सदस्य बैठते हैं, एक निर्वाचित, दूसरा मनोनीत। मनोनीत जो मनपसंद तरीके से चुने जाते हैं, जैसे कि एक्ट्रेस वगैरह देखे होंगे आपने ना, टीवी के एक्टर वगैरह देखे हैं, वो भी बने हुए हैं, है ना, चुनाव मतलब कि बैठे हुए हैं इन सभाओं में, तो वो कैसे चुने गए, मनोनीत तरीके से चुने गए। निर्वाचित कौन होते हैं, जिनको आम जनता ने चुना इलेक्शन में जिता करके, है ना, तो सिर्फ निर्वाचित लोग ही राष्ट्रपति जी का चुनाव करेंगे, जो संसद के दोनों सदन में बैठे हैं, एक लोकसभा राज्यसभा में। दूसरी बात कहता है इसमें राज्य की जो विधानसभाएं हैं ना, उसमें भी जो निर्वाचित सदस्य सिर्फ वही चुनाव करेंगे राष्ट्रपति जी का, मनोनीत नहीं करेंगे। ध्यान दीजिएगा, क्वेश्चन बनेगा इसके ऊपर। स्पष्ट रूप से एक बात की है उन्होंने। राज्य देखिए विधानसभा की बात हो गई यहाँ पर, है ना, विधानसभा भी हो गई, लोकसभा, राज्यसभा, विधानसभा, लोकसभा, राज्यसभा, ये तीनों मिलकर राष्ट्रपति जी का चुनाव करेंगे। तो बच्चों विधान जो सभाएं हैं ना, वो दिल्ली में भी आती है, पांडिचेरी में भी आती है और जम्मू कश्मीर में भी आती है। ध्यान रहे वो सब क्या है, केंद्र शासित प्रदेश है, लेकिन उनकी विधानसभा को भी यहाँ पर चुना गया है, ठीक है, राष्ट्रपति जी के चुनाव के लिए। नेक्स्ट, राष्ट्रपति जी के निर्वाचन की रीति। अब देखिए निर्वाचित कौन करेगा ये तो हमने पढ़ लिया, लोकसभा, राज्यसभा, विधानसभा जो राज्यों की है, ठीक है, वो चुनाव करेंगे राष्ट्रपति जी का। लेकिन रीति होगी कुछ अब, है ना, कुछ रूल रेगुलेशन होंगे चुनने के, क्योंकि ऐसे तो चुने नहीं जाएंगे, हम डायरेक्ट उनको वोट देकर तो नहीं जिताएंगे, एक अलग प्रोसेस होती है वो। <clears throat> तो राष्ट्रपति जी का निर्वाचन एक ऐसे निर्वाचक मंडल द्वारा किया जाएगा। वही बात यहाँ पर रिपीट कर रहा है कि संसद के जो दोनों सदन हैं, संसद के बच्चों दो सदन हैं, वैसे संसद तीन चीज़ों से मिलकर बनी है, राष्ट्रपति जी, है ना, लोकसभा, राज्यसभा। तो संसद के जो दो सदन है, ये सदन अगर पूछते हैं तो वो है राज्यसभा, लोकसभा, ठीक है। ये इनके जो निर्वाचित सदस्य है वो चुनेंगे, और राज्य की जो विधानसभाएं बनती है ना, उसमें जो निर्वाचित सदस्य शामिल होते हैं वो चुनेंगे राष्ट्रपति जी को, ठीक है। और दूसरी बात क्या कहता है इसमें, राष्ट्रपति जी के निर्वाचन के लिए बने जो निर्वाचक निर्वाचक जो मंडल बनने वाला है ना, ग्रुप बनने वाला है, उसमें कभी भी जो भी सदन की हम बात कर रहे हैं, लोकसभा, राज्यसभा, उसके मनोनीत सदस्य कभी नहीं बैठेंगे, है ना। और जो राज्य विधानसभा है उसके भी मनोनीत सदस्य कभी नहीं बैठेंगे। जो एक्टर्स एक्ट, एक्टर वगैरह होते हैं ना, जो मनोनीत करके आए आते हैं, जैसे ये जया बच्चन आई हैं और भी हैं, ठीक है, जो कॉमेडी कॉमेडी करते हैं, क्या नाम है, बहुत सारे एक्ट्रेस है ना, एक्टर वगैरह बहुत सारे हैं, वो भी हैं, मनोनीत करके आए हैं, तो वो कभी भी राष्ट्रपति जी का चुनाव नहीं करेंगे, क्योंकि मनोनीत होकर आए। अगर वो इलेक्शन जीत कर आते, निर्वाचित होकर आते तो ज़रूर बैठ सकते थे वो। अब देखिए, भारत के राष्ट्रपति का चुनाव अप्रत्यक्ष निर्वाचन द्वारा किया जाता है। अप्रत्यक्ष निर्वाचन, इनडायरेक्टली वे में, हम डायरेक्ट उनको वोट देकर नहीं कर रहे हैं, ठीक है। इनडायरेक्ट कैसा है, पहले हमने वोट दिया, हमने विधानसभा चुनी, ठीक है, फिर ये लोकसभा राज्यसभा बनी, उसके बाद जाकर बनते हैं राष्ट्रपति जी, ठीक है। मतलब हमने उनको नहीं चुना डायरेक्ट, इनडायरेक्टली वे में पहले हमने प्रतिनिधि को जिता दिए विधानसभा, ठीक है, विधानसभा पहले बनी, उसके आ, मतलब कि फिर ये जो चीज़ें लोकसभा राज्यसभा बनी, उस उसके बाद उन्हीं लोगों ने मिलकर राष्ट्रपति जी को चुना, ठीक है। मतलब डायरेक्ट वे में नहीं चुने गए, अप्रत्यक्ष निर्वाचन द्वारा उनको चुना गया है। राष्ट्रपति जी के निर्वाचन में एक विशेष प्रक्रिया का अनुसरण किया जाता है जिसे अनुपातित प्रतिनिधि में के एकल संक्रमणीय मत पद्धति कहते हैं, ठीक है। एकल संक्रमणीय मत मतलब इसको मैं आगे समझाऊंगी, अभी आएगा, ध्यान रखिएगा बच्चों, बस ये दो लाइन है ना कि अप्रत्यक्ष निर्वाचन होता है और इसको एकल संक्रम संक्रमणीय मत पद्धति कहते हैं, ठीक है। चूंकि राष्ट्रपति समस्त देश का प्रधान होता है, है ना, समस्त देश का प्रधान होता है राष्ट्रपति जी, राष्ट्रीय एकता का प्रतीक भी होता है। अंततः उसका चुनाव इस प्रकार से किया जाता है कि वह केंद्र और राज्य दोनों के बीच में समान रूप से प्रतिनिधित्व कर सके, ठीक है। केंद्र और राज्य है ना, उनके बीच में असमानता ना हो, इसलिए इस तरीके से चुनाव किया जाता है कि वो समान रूप से उनका प्रतिनिधित्व कर रहा होता है। इसलिए उसके चुनाव में संसद के जो सदस्यों का जो मूल होता है ना बच्चों, उतना ही मूल राज्य की जो विधानसभाएं हैं वो जो मत देते हैं उनका मूल होता है। ध्यान दीजिएगा, संसद के सदनों का जो मूल होता है ना, संसद के जो सदन है, सदस्य हैं, ठीक है, जो सॉरी संसद के जो सदस्य हैं उनका जो वैल्यू होगी, उनके जितने वोट की उतनी ही वैल्यू मानी जाएगी राज्यों के विधानसभाओं के सदस्य के वोट की, ठीक है, ताकि कोई किसी तरह का कोई मतभेद ना रहे कि भैया केंद्र अलग हो गया राज्य अलग हो गया, नहीं, दोनों के वोट की समान वैल्यू होगी। अब देखिए, राज्य की विधानसभाओं के निर्वाचित सदस्यों के मतों का मूल निकालने के लिए निम्नलिखित फॉर्मूला अपनाया जाता है ना, राज्य की विधानसभा के लिए है ये, है ना, एक अलग तरह का फॉर्मूला होता है। जैसे कि राज्य की जो विधानसभा के जो सदस्य हैं उनका मूल किस तरह से निकलेगा, मतलब कि क्या वैल्यू होनी चाहिए। जैसे कि नॉर्मली जैसे इलेक्शन मतलब कि हम वो वोट डालने जाते हैं तो हमारा वोट सिर्फ एक गिना जाता है, लेकिन जब राष्ट्रपति जी का चुनाव होता है ना तो उस एक मत को एक नहीं गिना जाएगा। कितना वैल्यू होगा यहाँ पर देखिए, उस वैल्यू को निकालने के लिए फॉर्मूला लगाया है। क्या फॉर्मूला है कि जो कुल जनसंख्या है, है ना, राज्य की विधानसभा है किसी भी राज्य की, जैसे एमपी मध्य प्रदेश की विधानसभा है, ठीक है, तो उस मध्य प्रदेश की जितनी जनसंख्या है उतनी और उसके बटे में आएगा राज्य विधानसभा के निर्वाचित सदस्य, ठीक है, जितने निर्वाचित सदस्य बैठे हैं ना जो चुनाव कर रहे हैं राष्ट्रपति राष्ट्रपति जी का, वो सारे लोगों को डिवाइड करना होगा। उदाहरण के लिए मान लीजिए किसी राज्य की कुल जनसंख्या है दस लाख और उस राज्य की विधानसभा के राज्य की राज्यों के जो सदस्य बैठे हैं उनकी संख्या कितनी है सौ, तो दस लाख बटा सौ और उसको भी डिवाइड करना है टेन थाउजेंड से, ठीक है, तो आंसर कितना आएगा टेन, मतलब कि एक वोट जो डलेगा उसकी वैल्यू क्या है बच्चों एक, सॉरी प्यारे बच्चों ध्यान दीजिएगा एक चीज़, नाइनटीन सेवेंटी वन में जो जनगणना थी है ना, मतलब जितना काउंट करके रखा था कितने राज्य में कितने लोग हैं, बस उसी वैल्यू के आधार पर ही इस चीज़ को आ, किया जाता है ना। किसी राज्य की जनसंख्या कौन से साल की गिनी जाएगी नाइनटीन सेवेंटी वन के, ठीक है, अभी दो हज़ार इक्कीस के ले लेंगे तो अलग निकल जाएगी, है ना।
तो इसलिए 1971 की समय जिस राज्य की जो जनसंख्या थी उसी के आधार पर ये फॉर्मूला अप्लाई होता है, ठीक है। अब देखिए, राष्ट्रपति का चुनाव एक एकल संक्रमणीय मत पद्धति द्वारा होता है। इसका मतलब समझेगा, जिसमें प्रत्येक मतदाता को एक ही मत देने का अधिकार है, ठीक है, एक ही मत देगा, परंतु मतदाता मतपत्र पर उम्मीदवारों के नामों के सामने अपना वरीयता क्रम वन टू थ्री फोर इत्यादि लिखता है। जैसे कि प्यारे बच्चों ध्यान दीजिएगा, इसका मतलब क्या है आ, कि देखिए राष्ट्रपति जी का कुछ नाम ले लेते हैं। एक है डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, मतलब मान लेते हैं अभी पहले नंबर पे है रामनाथ कोविंद, दूसरे नंबर पे है प्रतिभा पाटिल, तीसरे नंबर पे है आ, ये डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, ठीक है। तो आप इस तरह से मत दोगे कि पहले नंबर पे किसको आपको लेना है, दूसरे नंबर पे किसको लेना है, तीसरे नंबर पे किसको लेना है, ठीक है। इस तरह वन टू थ्री करके आप नंबर डाल के लोगे, है ना, मतलब उनको एक ऑर्डर में जमाओगे। इस तरह से वोट दिया जाता है राष्ट्रपति के चुनाव में। अब देखिए, राष्ट्रपति चुनाव में किसी उम्मीदवार को विजय होने के लिए आधे से अधिक मत का मिलना आवश्यक है, ठीक है। जब तक कि आधे से अधिक इनको मत नहीं मिलेगा ना, तब तक एक फर्दर प्रोसेस चलती रहती है, उसको ये अप्लाई करते रहते हैं, ठीक है। ये चीज़ समझ में आ गई। अब देखिए, ठीक है, वो अब हमने समझ लिया। अनुच्छेद 55 क्या कहता है कि क्या रीति होनी चाहिए, क्या प्रोसेस होनी चाहिए राष्ट्रपति जी के चुनाव की। अब क्या कहता है, राष्ट्रपति जी के पद की क्या अवधि होनी चाहिए ना। अनुच्छेद 56 कहता है कि राष्ट्रपति अपने पद ग्रहण की तारीख से पाँच वर्ष की अवधि तक धारण करेगा, परंतु अब क्या कंडीशन है, कह तो दिया है कि पाँच साल तक तो बना रहेगा, लेकिन कुछ कंडीशन अप्लाई होती है, जैसे कि राष्ट्रपति जी उपराष्ट्रपति को संबोधित कर अपने हस्ताक्षर सहित लेख द्वारा अपने पद त्याग कर सकेगा। पद अगर उनको त्याग करना है, जो भी सिचुएशन बनी हो, कंडीशन हो, या फिर जो भी उनका डिसीजन रहा हो, अगर वो पद को त्याग करना चाहते हैं तो हस्ताक्षर करके उपराष्ट्रपति जी को दे, और जो उपराष्ट्रपति है ना, वो तत्काल लोकसभा के अध्यक्ष को जाकर ये चीज़ त्यागपत्र देंगे, तभी इनका त्यागपत्र एक्सेप्ट होगा, ठीक है, समझ गए। राष्ट्रपति जी उपराष्ट्रपति जी को हस्ताक्षर में लिखकर देंगे कि मुझे त्याग करना है इस पद से, तो उपराष्ट्रपति जाएंगे लोकसभा के अध्यक्ष और उनको तुरंत इसकी सूचना देंगे, जानकारी देंगे, ठीक है। अब देखिए, पाँच साल की तो अवधि उनके पास है, राष्ट्रपति बन सकते हैं, लेकिन जब संविधान का अतिक्रमण होता है तो इस पर राष्ट्रपति जी पर अनुच्छेद 61 में अभी हम आगे पढ़ने वाले हैं, इसके तहत महाभियोग चलता है। महाभियोग मतलब कि एक तरह से एक प्रोसेस होती है जिसके तहत इनको दोषी पाया जाता है, ठीक है। जैसे अभी डोन, डोनाल्ड ट्रंप के ऊपर आप सुन रहे होगे ना, महाभियोग चल रहा है, जो बाइडन कह रहे हैं कि उनके ऊपर महाभियोग चलेगा क्योंकि उन्होंने संविधान का उल्लंघन किया है, तो वैसे ही संविधान पर अगर अतिक्रमण होगा, उल्लंघन होगा, तो अनुच्छेद 61 के तहत महाभियोग लगाया जा सकता है और उसको राष्ट्रपति के पद से हटाया जा सकता है, है ना, अगर सिद्ध हो गया तो।
राष्ट्रपति अपने पद की अवधि समाप्त हो जाने पर तब तक पद पर धारण करेगा जब तक उसका उत्तराधिकारी पद को ग्रहण ना कर ले, ठीक है। पाँच साल हो चुके हैं, अवधि खत्म हो गई है, लेकिन अभी तक कोई चुना ही नहीं गया है या फिर इतना योग्य ही नहीं है जो राष्ट्रपति के चुनाव को पे बैठे, इस पद को धारण करे, तो जब तक जो पुराने राष्ट्रपति जी हैं वो राष्ट्रपति ही कहलाएंगे, ठीक है। अब देखिए अनुच्छेद 57 क्या कहता है, पुनर्वचन के लिए पात्रता, मतलब कि क्या वापस वो खड़ा हो सकता है, एक बार राष्ट्रपति बन गया तो क्या? हाँ हो सकता है। कोई व्यक्ति जो राष्ट्रपति के रूप में पद धारण करता है या कर चुका है, इस संविधान के अन्य उपबंधों के अधीन रहते हुए उस पद के लिए पुनर्निर्वाचन का पात्र होगा, ठीक है। इसका मतलब है री इलेक्टेड, ठीक है, वापस आ सकता है वो। इंग्लिश में से कहेंगे एलिजिबिलिटी फॉर री इलेक्शन, जी हाँ, eligibility for re election is applied, ठीक है, वापस बन सकता है वो। अब देखिए अनुच्छेद 58 क्या कहता है बच्चों, राष्ट्रपति निर्वाचित होने के लिए अर्हताएं, मतलब कि क्वालिफिकेशन क्या होना चाहिए। <laughs> बच्चों देखिए यहाँ पर बड़ी अजीब सी बात है, क्वालिफिकेशन नहीं मांग रहे, मतलब कि क्वालिफिकेशन कोई ग्रेजुएशन नहीं मांग रहे, आप पढ़े लिखे हो नहीं हो कोई मतलब ही नहीं है। अब देखिए राष्ट्रपति निर्वाचित होने के लिए क्या क्वालिफिकेशन है, कोई व्यक्ति राष्ट्रपति निर्वाचित होने का पात्र कब बनता है, जब वह भारत का नागरिक होगा, ठीक है, कोई भी हो सकता है भारत का नागरिक, पैंतीस वर्ष की आयु पूरी कर चुका हो, ठीक है, दो चीजें। तीसरी बात, लोकसभा का सदस्य बनने के लायक हो, ठीक है, तो वो जाकर राष्ट्रपति का चुनाव जीत सकता है, मतलब खड़ा हो सकता है राष्ट्रपति बनने के लिए। देखिए सिर्फ तीन चीज़ें होनी चाहिए, लेकिन एक और चीज़ है, एक पॉइंट है अलग से कि कोई व्यक्ति जो भारत सरकार के या किसी राज्य के सरकार के अधीन अथवा उक्त सरकारों में से, मतलब कि राज्य सरकार या फिर केंद्र सरकार, भारत सरकार से किसी के नियंत्रण में किसी स्थानीय या फिर अन्य प्राधिकारी के अधीन कोई लाभ का पद धारण करता है, राष्ट्रपति निर्वाचित होने का पात्र नहीं होगा, ठीक है। एक अलग से कंडीशन दे रखी है, भारत सरकार या फिर राज्य की सरकार के द्वारा जो भी इनको लाभ मिल रहा है ना, इसे एक इनके नियंत्रण में किसी पद पर अगर वो है तो वो राष्ट्रपति नहीं बनेगा। लेकिन सिर्फ क्या होना चाहिए, भारत का नागरिक पैंतीस वर्ष से ऊपर और लोकसभा में सदस्य बनने के लायक होना चाहिए। देखिए सिर्फ यही योग्यताएं मांगी है, आपको ज़रूरी नहीं है कॉलेज करना, डिग्री लाना बड़ा बड़ा, नहीं, आप ऐसे भी बन सकते हो। देखिए अब देखिए अनुच्छेद 59 क्या कहता है, राष्ट्रपति के पद के लिए शर्तें हैं कुछ। देखिए पैराग्राफ है काफ़ी बड़ा, इसे जब आप खुद से बुक से पढ़ेंगे ना बच्चों, मैं यहाँ पर पता है बड़े बड़े पैराग्राफ क्यों लेती हूँ, ताकि आप जब खुद से पढ़े तो ये लैंग्वेज आपको इतनी आराम से समझ में आए कि आप दूसरों को पढ़ा सकें। अब देखिए क्या कहता है ये इतना बड़ा पैराग्राफ, राष्ट्रपति संसद के किसी सदन सदन का या किसी राज्य के विधानमंडल के किसी सदन का सदस्य नहीं होगा, और यदि संसद के किसी सदन का या किसी राज्य के विधानमंडल के किसी सदन का कोई सदस्य राष्ट्रपति निर्वाचित हो जाता है तो यह समझा जाएगा कि उसने उस सदन में अपना स्थान राष्ट्रपति के रूप में अपने पद ग्रहण की तारीख से रिक्त कर दिया। इसका मतलब मैं समझाती हूँ बहुत ही आसान तरीके से। देखिए कोई व्यक्ति है जो राष्ट्रपति चुनाव जीत गया, ठीक है, और वो पहले राज्य के विधानमंडल का सदस्य हुआ करता था। कोई आदमी है जो राष्ट्रपति का चुनाव जीत गया, लेकिन वो राज्य के विधानमंडल का सदस्य हुआ करता था, तो ज़रूरी नहीं है कि वो इस्तीफा दे तभी जाकर वो राष्ट्रपति चुनाव, राष्ट्रपति का पद ग्रहण करेगा। नहीं, अगर वो राष्ट्रपति बन गया तो उसके पीछे चाहे उसका कोई सा भी पद रहा हो वो अपने आप समाप्त हो जाएगा। यही इतना बड़ा पैराग्राफ कह रहा है, ठीक है। राज्य के विधानमंडल का अगर कोई सदस्य राष्ट्रपति चुनाव जीत जाता है तो ज़रूरी नहीं है कि यहाँ से इस्तीफा दे, है ना, अपना पद छोड़कर आए, नहीं, वो नहीं भी छोड़ेगा और राष्ट्रपति जीत, राष्ट्रपति का चुनाव जीत भी जाएगा ना, तो अपने आप जो पुरानी उसकी पोजीशन थी वो खाली हो जाएगी। अब देखिए, राष्ट्रपति अन्य कोई ला, लाभ का पद धारण नहीं करेगा, ठीक है, मतलब कि अगर एक बार राष्ट्रपति बन गया तो उससे पहले चाहे वो कुछ भी हो, वो सारे पद उसके खत्म हो जाएंगे। अब देखिए, राष्ट्रपति जी बिना किराया दिए अपने शासकीय निवासों के उपयोग का हकदार होगा। जी हाँ, सही बात है, ठीक है। और ऐसी उपलब्धियां जो भत्ते या विशेष अधिकार जो होते हैं ना, जो संसद द्वारा या विधि के द्वारा उनको मिले, वो सारी चीज़ों का आ, मतलब क्या है कि ये सारी चीज़ें उनको मिलेंगी। जो अनुसूची दूसरी में हम पढ़ते हैं ना वेतन भत्ते के बारे में, वो सारी फैसिलिटीज़ राष्ट्रपति जी को मिलेंगी ना, वो किराया नहीं देंगे और वहाँ पर रहेंगे, ठीक है। शासकीय निवासों के उपयोग के हकदार होंगे, हकदार होंगे और जो भत्ते मिलने हैं, जो विशेष अधिकार मिलने हैं विधि के द्वारा, ठीक है, जो कानून उनको दे रहा है, वो सारी चीज़ें उनको तब तक मिलेंगी जब तक कि वो राष्ट्रपति बने रहेंगे, ठीक है। और कभी भी इन चीज़ों को छीना नहीं जाएगा, ऐसा कहता है पॉइंट फोर कि राष्ट्रपति जी की जो उपलब्धियां हैं, भत्ते हैं ना, उसकी पदावधि के दौरान कम कभी नहीं किए जाएंगे, है ना, मतलब वही चीज़ें उनको मिलेंगे। देखिए अनुच्छेद सिक्सटी क्या कहता है बच्चों, राष्ट्रपति द्वारा शपथ का प्रतिज्ञान। कौन दिन आता है राष्ट्रपति जी को शपथ, है ना। अभी जैसे हमने न्यूज़ में पढ़ा होगा ना, काफ़ी बार सुनने में मिलता है कि राष्ट्रपति जी शपथ लेने वाले, शपथ लेने वाले, तो कौन दिलवाता है शपथ? देखिए यही बात कहता है अनुच्छेद सिक्सटी, प्रत्येक राष्ट्रपति, है ना, जो भी राष्ट्रपति जी बना है और प्रत्येक व्यक्ति जो राष्ट्रपति के रूप में कार्य कर रहा है या उसके कृत्यों का निर्वहन कर रहा है, अपना पद ग्रहण करने से पहले भारत के जो मुख्य न्यायमूर्ति है या उसकी अनुपस्थिति में उच्चतम न्यायालय के उपबंध उपलब्ध जो है ज्येष्ठतम न्यायाधीश के समक्ष निम्नलिखित प्रारूप में शपथ लेगा या प्रतिज्ञान करेगा और उस पर अपने हस्ताक्षर करेगा, ठीक है। इसका मतलब समझ जाइए बच्चों, राष्ट्रपति जी को शपथ कौन दिलाएंगे? मुख्य न्यायमूर्ति दिलाएंगे। अगर ये नहीं है तो उच्चतम न्यायालय सुप्रीम कोर्ट के जो ज्येष्ठतम न्यायाधीश है ना, वो इनको शपथ दिलाएंगे, ये हस्ताक्षर करेंगे, है ना, हस्ताक्षर करेंगे, शपथ लेंगे और क्या कहेंगे, देखिए कुछ लाइन है यहाँ पर, जैसे कि मैं अमुक ईश्वर की शपथ लेता हूँ, इसके बाद एक और लाइन है कि सत्यनिष्ठा से प्रतिज्ञान करता हूँ कि मैं श्रद्धापूर्वक भारत के राष्ट्रपति के पद का कार्यपालन अथवा राष्ट्रपति के कृत्यों का निर्वहन करूँगा तथा अपनी पूरी योग्यता से संविधान और विधि का परिरक्षण, संरक्षण और प्रतिरक्षण करूँगा और मैं भारत की जनता की सेवा और कल्याण में निरत रहूँगा। ठीक है, ये कहते हैं, शपथ लेते हैं, हस्ताक्षर करते हैं और इस पद को ग्रहण करते हैं। अब देखिए अनुच्छेद 61 क्या कहता है बच्चों, राष्ट्रपति पर महाभियोग भी चल सकता है। ठीक है, ये एक प्रक्रिया होती है अगर दोष सिद्धि पाई जाती है राष्ट्रपति जी में तो। ठीक है, जैसे डोनाल्ड ट्रंप के ऊपर चल रहा है तो क्या होता है इसमें देखिए, जब संविधान में अतिक्रमण होता है ना तो राष्ट्रपति पर महाभियोग चलाना पड़ता है। ठीक है, तब संसद का कोई सदन आरोप लगाता है। संसद का अगर कोई सदन आरोप लगाता है ना कि इन्होंने संविधान पर अतिक्रमण किया, संविधान का आ, मतलब कि संविधान के साथ छेड़खानी की है, जो भी मतलब अवहेलना की है, तो महाभियोग चल सकता है राष्ट्रपति जी के ऊपर। अब देखिए इसके बाद क्या होता है, अब आरोप तो लगा दिए इस पर, ठीक है, लेकिन एक प्रोसेस चलती है उसके बाद कि कम से कम चौदह दिन की ऐसे लिखित सूचना के अंदर ही ना, कम से कम चौदह दिन का ये प्रोसेस होता है जिसमें लिखित सूचना की जाने के पश्चात प्रस्तावित किया जाता है और उसमें जो सदन है ना उसके कुल सदस्य की जो जनसंख्या है, जो संख्या है ना, उसमें से कम से कम एक चौथाई एक चौथाई लोग उस पर हस्ताक्षर करें। ठीक है, मतलब कि कि संसद के किसी सदन ने आरोप लगाया है राष्ट्रपति जी पर तो चौदह दिन में लिखित सूचना देना होगा। ठीक है, उसको प्रस्तावित अगर करना है तो उसमें कम से कम एक चौथाई लोगों के हस्ताक्षर होने चाहिए। ठीक है, और क्या कहते हैं आगे, ठीक है, उसके बाद उसको आगे पारित किया जाता है और अगर राष्ट्रपति जी यहाँ पर घोषित हो जाते हैं, ठीक है, आरोप सिद्ध हो जाता है उनके ऊपर, तो क्या होता है, उनको यहाँ से निकाल दिया जाता है। ठीक है, राष्ट्रपति पद से हटा दिया जाता है। ठीक है, देखिए लाइन समझ लीजिए, यदि अन्वेषण के परि, परिणाम परिणाम स्वरूप यह घोषित करने वाला संकल्प कि राष्ट्रपति के विरुद्ध लगाया गया आरोप सिद्ध हो गया है, तो आरोप का अन्वेषण करने या कराने वाले सदन की कुल सदस्य संख्या कम से कम दो तिहाई बहुमत द्वारा पारित कर दिया जाता है, तो ऐसे संकल्प का प्रभाव उसके इस प्रकार पारित किए जाने की तारीख से राष्ट्रपति जी को पद से भी हटाया जा सकता है। ठीक है, सिर्फ एक कंडीशन पर जब आ, क्या होता है, संविधान पर अतिक्रमण होता है तो। ठीक है, देख लास्ट अनुच्छेद क्या कहता है, राष्ट्रपति जी के पद के रिक्ति को भरने के लिए निर्वाचन करने का समय और आकस्मिक रिक्ति को भरने के लिए निर्वाचित व्यक्ति की पदावधि। ठीक है, पहला पॉइंट, राष्ट्रपति जी के पद की समाप्ति से हुई रिक्ति को भरने के लिए निर्वाचन पदावधि की समाप्ति से पहले ही पूर्ण कर लिया जाएगा। मतलब कि राष्ट्रपति जी का पद समाप्त होने वाला है, ठीक है, पाँच साल होने वाले हैं, तो अब पाँच साल हो जाएंगे, उससे पहले ही आपको राष्ट्रपति जी का चुनाव करना होगा और उस स्थान को भरना होगा, ठीक है। तब जब नए राष्ट्रपति जी बनेंगे उनको शपथ दिलवाएंगे पुराने राष्ट्र सॉरी पुराने राष्ट्रपति जी, वो जो भी प्रोसेस चलती है फिर उनके बीच में वो चलेगी, ठीक है। मतलब कि उस समय दोनों रहेंगे, एक वो जो पुराने राष्ट्रपति जी हैं जिनकी अवधि समाप्त होने वाली है और एक दूसरे राष्ट्रपति जो बनने वाले हैं, दोनों उस समय रहेंगे, ठीक है। मतलब कि ऐसा नहीं होगा कि राष्ट्रपति जी का पद पूरी तरह से समाप्त हो चुका है और जगह खाली पड़ी है, नहीं, उससे पहले ही चुनाव हो जाएंगे, ठीक है। तो एक टाइम पर दोनों रहेंगे लास्ट टाइम पर, ठीक है। अब देखिए, राष्ट्रपति जी की या तो मृत्यु हो जाती है या फिर वो पद का त्याग कर देते हैं या फिर वो पद से हटा दिए जाते हैं, जैसे महाभियोग लग गया, ठीक है। तो ऐसे में क्या होता है, पद की रिक्ति को भरने के लिए निर्वाचन होगा, ठीक है, जो अभी हमने पढ़ लिया अच्छी तरह से ना। रिक्ति होने के तारीख के पश्चात यथाशीघ्र और प्रत्येक दशा में छः माह बीतने से पहले ही किया जाएगा। मतलब कि चाहे कुछ भी कंडीशन हो, छः माह के अंदर ही अंदर इस पोजीशन को भरना होगा, ठीक है, राष्ट्रपति जी की। अनुच्छेद जो 56 हमने पढ़ा था उसके उपबंध के अधीन रहते हुए अपने पद ग्रहण की तारीख से पाँच वर्ष की पूरी अवधि तक पद धारण करने का वो हकदार रहेगा, ठीक है। अनुच्छेद 56 में हमने क्या पढ़ा था, पद की अवधि पढ़ी थी, ठीक है। तो राष्ट्रपति जी चाहे उनकी या तो मृत्यु हो जाती है, कुछ राष्ट्रपति जी की हो गई है बीच में, है ना, कार्य करते समय भी हो गई थी बीच में ही, या फिर पद का अगर वो त्याग करते हैं या फिर पद से हटा दिए जाते हैं, तो ऐसे में इस पद को भरना होगा छः साल छः महीने के अंदर ही अंदर, ठीक है। और उसके बाद जो अनुच्छेद 56 जो कहता है उस उसकी जो प्रावधान लिखा हुआ है उसके तहत उनका पद चलता रहेगा, ठीक है। I hope आपको ये सारी चीज़ें समझ में आ गई हैं। यहाँ पर अब वापस एक क्विक रिवीजन कर लेते हैं। देखिए अनुच्छेद 52 क्या कहता है बच्चों, भारत के एक राष्ट्रपति होगा, ठीक है, राष्ट्रपति जी अब बना लिए गए। अनुच्छेद 53 क्या कहता है उसके बाद कि जो कार्यपालिका की जो शक्तियां हैं वो राष्ट्रपति जी में निहित होगी और जो मंत्रिपरिषद है ना उनकी सलाह पर ही राष्ट्रपति जी अपना निर्णय लेंगे। अनुच्छेद 54 क्या कहेगा, राष्ट्रपति जी का निर्वाचन करेगा, कौन कौन करेगा, ठीक है, ये इसमें लिखा हुआ है कि जो संसद के जो दोनों सदन है, राज्यसभा, लोकसभा, और जो राज्य के जो विधानसभाएं हैं उनमें जो निर्वाचित जो सदस्य हैं ना सिर्फ वही चुनाव करेंगे, ठीक है। राष्ट्रपति जी के निर्वाचन की रीति है, कुछ प्रोसेस है, ठीक है, फॉर्मूला है जो बताया आपको। फॉर्मूला क्या बताया था, कुल जनसंख्या डिवाइड में क्या होगा, राज्य विधानसभा के निर्वाचित सदस्य, और उसको भी डिवाइड करेंगे टेन थाउजेंड से, ठीक है। ये फॉर्मूला है राष्ट्रपति जी का चुनाव करने का। 56 क्या कहता है अनुच्छेद, राष्ट्रपति जी की पद की अवधि पाँच साल तक राष्ट्रपति जी पद पे रह सकते हैं, ठीक है। और लेकिन अगर अपना त्याग करना हो उस पद से तो लिखित में हस्ताक्षर करके उपराष्ट्रपति जी को देंगे, है ना। 57 क्या क्या कहता है, री इलेक्शन के लिए, जी हाँ, वापस आप एलिजिबल हो इस चीज़ के लिए, आप वापस बन सकते हो राष्ट्रपति, ठीक है।
अनुच्छेद 58 क्या कहता है? राष्ट्रपति निर्वाचित होने के लिए अर्हताएं, मतलब कि क्या क्वालिफिकेशन होना चाहिए। 35 साल उम्र पूरी हो जानी चाहिए, भारत के नागरिक होने चाहिए और किसी लाभ के पद पर वो नहीं होने चाहिए और लोकसभा में बैठने के योग्य होना चाहिए, ठीक है, निर्वाचित होने के योग्य होना चाहिए, ठीक है। और अनुच्छेद 59 क्या कहता है? राष्ट्रपति के पद के लिए कुछ शर्तें होती हैं, ठीक है, क्या होती हैं? कुछ शर्तें होती हैं। जैसे कि अगर कोई भी इंसान है जो राष्ट्रपति पद के लिए चुना जा चुका है, ठीक है, वो जीत गया है, तो उसके पहले की जो भी पोजीशन उसकी रही हो वो सारी अपने आप ही समाप्त हो जाएगी, ठीक है। राष्ट्रपति जी बिना किराया दिए रहेंगे, ठीक है, और जो भी संसद के द्वारा, विधि के द्वारा जो भी उनको फैसिलिटी मिलनी है, भत्ते मिलने हैं, विशेष अधिकार मिलने हैं, वो सारे उनको मिलेंगे, ठीक है, जो भी अनुसूची में दिया हुआ है। दूसरी अनुसूची में ना इनके वेतन भत्ते के बारे में लिखा हुआ है जो हम पहले ही पढ़ चुके हैं, ठीक है। अब देखिए ये अनुच्छेद सिक्सटी क्या कहता है? राष्ट्रपति द्वारा शपथ का प्रतिज्ञान, राष्ट्रपति जी को शपथ दिलवाने का कार्य कौन करता है? प्यारे बच्चों ध्यान दीजिएगा, राष्ट्रपति जी को शपथ दिलाएंगे मुख्य न्यायमूर्ति। वो अगर नहीं है तो उच्चतम न्यायालय में जो उपलब्ध ज्येष्ठतम न्यायाधीश रहेंगे ना, वो इनको शपथ दिलवाएंगे और ये हस्ताक्षर करेंगे, ठीक है। और जो भी एक पैरा मैंने छोटा सा पढ़ के बताया था आपको, वो रीड करेंगे, ठीक है। शपथ लेते हैं तो ऐसा करते हैं। अनुच्छेद 61 क्या कहता है प्यारे बच्चों? राष्ट्रपति पर महाभियोग चलाने की एक ये प्रक्रिया है, ठीक है। राष्ट्रपति जी अगर संविधान का अतिक्रमण करते हैं संविधान पर या फिर संविधान की अवहेलना करेंगे तो उनके ऊपर क्या लगे चलेगा? महाभियोग लगेगा, है ना। और फिर एक प्रोसेस चलेगी, उसके तहत अगर दो तिहाई बहुमत भी अगर मिल जाता है, है ना, कम से कम कुछ इस तरह से कुछ बहुमत अगर मिल जाता है तो दोष सिद्ध हो जाएगा और उनको वहाँ से हटा दिया जाएगा, ठीक है। दो तिहाई बहुमत द्वारा इसको पारित कर दिया जाता है। अनुच्छेद 61 क्या कहता है? राष्ट्रपति के पद को भरने के लिए कम से कम आपको छः महीने का समय दिया जाता है, इसके अंदर आपको किसी तरह भी इस कंडीशन को भरना ही होगा, ठीक है। चलिए ये सारी चीज़ें आपको समझ में आ गई प्यारे बच्चों। आई होप आपको वीडियो पसंद आई होगी। प्लीज़ चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और हमारी इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। Thank you.